हेलो एवरीबान वेलकम टू माई चैनल मादूरीज वर्ल्ड ये है मेरा नया चैनल जो मैंने आप सभी के लिए बनाया है यहां मैं आपको हर वो चीज दिखाऊंगी जो आप जानना चाहते हैं जैसे ब्यूटी टेप्स, ट्रैवल ब्लॉग्स, फूल रेसिपीज, होम रेमेडीज, हेल्थ और फिटनेस टिप्स, एकसेक्टरा एकसेटरा तो आज के इस पहले वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगी एक ऐसी होम रेमेडी जो आपकी जिद्धी से जिद्धी टैनिंग को भी चुटकियों में मिटा देगी और ये रेमेडी इतनी आसान है कि आप इसके सारे इंग्रिडियंट्स अपने किचन में ही आसानी से पालेंगे इस रेमेडी में सिर्फ 4 स्टैप्स है जो आपको फॉलो करने हैं जैसे क्लेंजिंग, फेस मास्क, स्क्रबिंग और मॉिस्टराइजिंग तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं इस रेमेडी को बनाना दोस्तों टैनिंग हमें दूप की वज़े से होती है हमारी स्किन का जो हिस्सा दूप में एक्सपोस्ड हो जाता है वो हिस्सा डिसकलरड हो जाता है जिसे हम टैनिंग कहते है टैनिंग हमें किसी भी मौसम में हो सकती है सिर्फ 7 मिनिट की दूप हमारे स्किन को टैन करने के लिए काफी है आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि हम इस डिसकलरेशन को कैसे हटा सकते हैं तो चलिए देख लेते हैं इसके लिए हमें क्या क्या चाहिए दही बेसन हलवी गुलाब जल हनी प्रेंट्स में आपको इस रेमेडी को अपने हाथों पर लगा के दिखाऊंगी लेकिन आप इस रेमेडी को अपने पूरी बॉड़ी पर लगा सकते हैं तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं इस रेमेडी को अपलाई करना सबसे पहला स्टैप है क्लेंजिंग के लिए हमें चाहिए लेमन जूस हम दो चार बूंदे लेमन जूस की ऐसे निचोड लेंगे उसके बाद हमको चाहिए गुलाब जल गुलाब जल की कुछ बूंदे हम इसमें डाल देंगे और अब इस कॉटर से इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद हम इसे जहां भी टैनिंग है वहां पर इस तरीके से अपलाई कर देंगे इसे अच्छे से रब करना है ताकि हमारी जो टैनिंग है वह निकल जाए अब इससे हमें दो तीन मिनिट तक ऐसे ही रखना है तो फ्रेंड्स क्लेंजिंग का प्रोसेस हो चुका है दो तीन मिनिट हो चुके है अब हमारा नेक्स टैप है नैच्छरल टैन रिमूवल पैक बनाने का उत्जिसके लिए हमें चाहिए हनी बेशन हल्दी और दही सबसे पहले हमें लेना है दही अब हमें इसमें एड़ करना है एक चमच बेशन अब हमें इसमें डाल लिए हैं चुटकी भर हल्दी अब हमें चाहिए एक स्पून हनी अब हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है हमें इसलिक गाड़े पेस्ट की कंसिस्टेंसी में रफना है ताकि अपनी स्किन पर अच्छे से अपलाई हो जाए यह अच्छे से मिक्स हो चुका है अब हम इसे अपलाई करेंगे मैं फिलाल यहां पर अपने हाथों पर लगा के दिखा रही हूं लेकिन आपको जहां भी टैनिंग है आप वहां अपलाई कर सकते हैं और इसे गाड़े पेस्ट की लेयर में लगाना है अच्छे से आपको इसको रब करना है थोड़ी देर और हमें इसे 15 मिनिट तक अब इसे सूखने देना है देखिए अब हमारा यह पैक अच्छे से सूख चुका है 15 मिनिट हो चुके है अब हम इसे धो लेते हैं हमने इस पैक को दो लिया है अब हमारा लास्ट टैप है मौस्टराइजिंग का क्योंकि कोई भी पैक लगाने के बाद हमारी स्किन बहुत ड्राय हो जाती है जिसके लिए हमें उसे मौस्टराइज करना बहुत इंपोर्टेंट है तो हम यहाँ पर यूज कर रहे हैं जल हम थोड़ा सा अपने हाथों पर लेंगे और इसे अच्छे से मौस्टराइज करें तो थोड़ी ते हम इसे इसकीन में एप्जॉब होने देंगे तो देखिए फ्रेंड्स यह मेरे हाथों का फरक है इस हाथ में मैंने अपने होम रेमेडिय अपलाई की थी और इसमें नहीं की थी तो आप खुद ही देख सकते हैं कितना फरक है दोनों हाथों में आप इस रेमेडी को अपनी बॉड़ी पर कहीं भी यूज़ कर सकते हैं और आपको इस रेमेडी को हफ़ते में दो बार यूज़ करना है आप अपना फरक फुद ही देखेंगे अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए मैं मिलती हूँ आपको अपने नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई टेक क्यार तो फ्रेंड्स मैंने अपने हाथों को क्लेंजिंग कर लिया है दो तिन मिनिट हो चुके हैं अब हमारा नेक्स टेप है पैक का तो हमें इस पैक को यह पैक नैचुरल होम रेमेडिस पैक है अरे लगाया है उसको हाथ को खाले अभी अरे चूब बैटना प्रेंड्स मैं इसे अपने हाथों पर लगाकर लिखा ग Cop 2 अभी अंतलने हीया आप यह अपने हाथों लगा कर लगा कर दिखा रहे हुँ लेकिन आप यह अपनी पूरी बॉरी न बाड़ासे के है उग्ish झाल झाल